हेलो दोस्तों, नमस्कार। EPS 95 pension के एक नए न्यूज़ में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि EPS 95 pension की एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने निकल के आ रही है। काफ़ी लंबे दिनों से पेंशन फार्मूला, पेंशन फार्मूले पे बात चल रही थी, लेकिन प्राप्त जानकारी के अनुसार मैं आपको बता दूं कि EPS 95 pension के लिए फार्मूला तैयार हो चुका है। इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें भी बताया था कि पेंशन फार्मूला तैयार हो चुका है, लेकिन यहाँ पे क्या फार्मूला लगाया गया है, किस फार्मूले के आधार पे EPS 95 पेंशन को पेंशन की राशि प्रोवाइड कराई जाएगी, पूरी की पूरी डीप में डिटेल्स में हम लोग जानकारी लेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि EPS 95 पेंशन को पेंशन में वृद्धि को लेकर हो सकता है कि आगामी सीबीटी की जो मीटिंग है इकतीस तारीख और एक तारीख को, उस मीटिंग में इसका जिक्र किया जाए, पेंशन फार्मूले के किस आधार पर EPS 95 पेंशन को पेंशन की राशि दी जाएगी। इसके पीछे का बड़ा कारण है कि यह प्राप्त जानकारी मिली है। माननीय कमांडर अशोक रावत जी अपने टीम एनएससी के साथ में खुद स्वयं गए थे और इस जानकारी को लेकर आए, लेकिन यहाँ पे यह भी जानकारी मिल रही है कि सीबीटी के सदस्यों के ऊपर माननीय कमांडर अशोक रावत जी काफ़ी नाराज़ भी हुए थे और काफ़ी उनको खरी खोटी भी सुनाए। लेकिन प्राप्त जानकारी ये भी है कि ईपीएफओ के माध्यम से EPS 95 pension के पेंशन में वृद्धि को लेकर फार्मूले को तैयार कर लिया गया है। फार्मूला किस प्रकार से काम करेगा, जैसे कि पंद्रह हज़ार की जो सीलिंग है वो सीलिंग को हटा दिया जाएगा तो पेंशनर्स की पेंशन में वृद्धि लगभग पाँच गुने तक की बढ़ जाएगी। हालांकि इस पर एक अनुमान और भी लगाया जा रहा है कुछ यूट्यूब चैनलों के माध्यम से और कुछ प्राप्त जानकारियों के माध्यम से पेंशन में नौ गुने तक की वृद्धि की बात कही जा रही है। हालांकि पेंशन में अगर नौ गुने तक की पेंशन में वृद्धि होती है तो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन जानकारी जो मिल रही है कि जिसका जो भी EPS 95 पेंशनर्स हैं जिनका एक हज़ार रुपये पेंशन की राशि है, अब उन्हें पाँच हज़ार रुपये तक की पेंशन की राशि मिलने लगेगी। तो EPS 95 पेंशन के वाकई ये बहुत अच्छी बात है और बहुत इंफॉर्म बहुत ज़रूरी इंफॉर्मेशन थी जो EPS 95 पेंशन तक ये साझा करनी चाहिए। अगर EPS 95 पेंशन की नौ हज़ार रुपये पेंशन की राशि हो जाती है तो अनुमान ये भी लगाया जा रहा है कि उनको डीए नहीं दिया जाएगा। अगर EPS 95 पेंशन को नौ हज़ार रुपये तक की पेंशन राशि दी जाएगी तो उनको उनका डीए जो तो वहीं से हटा लिया जाएगा, तब उन्हें सिर्फ और सिर्फ पेंशन की राशि दी जाएगी, महंगाई भत्ता उन्हें नहीं दिया जाएगा, यानी कि महंगाई भत्ता से EPS 95 पेंशन वंचित रह जाएंगे। लेकिन अगर EPS 95 पेंशन की पेंशन राशि पाँच हज़ार रुपये तक कर दी जाएगी तो अगर पाँच हज़ार रुपये तक होती है तो EPS 95 पेंशनर्स को उसके साथ साथ में महंगाई भत्ता भी चाहिए। लेकिन एक बात और मैं आपको याद दिला दूं कि इसके पहले EPS 95 पेंशन की पाँच प्रतिशत तक की पेंशन में वृद्धि यानी कि पाँच हज़ार रुपये तक पेंशन करवाने के लिए मजदूर संगठन की तरफ से EPS 95 पेंशन की पेंशन में वृद्धि करवाने के ई जो ईपीएफओ के बहुत सारे बड़े बड़े ऑफिस हैं, उन ऑफिसों के सामने जो तो धरना प्रदर्शन का काम कर कर चुकी है। लेकिन वहाँ पे माननीय कमांडर अशोक राव जी ने एक पत्र को जारी किया था, उस पत्र के माध्यम से उनसे रिक्वेस्ट किया था बीएमएस से, भारतीय मजदूर संघ से, कि आप हमारे जो हमने इतना मेहनत करके रखा है और सात हज़ार पाँच सौ के लिए जो तो लगभग लगभग सरकार को मना ही लिए हैं और हम पेंशन के बहुत नज़दीक आ गए हैं, तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप जो तो इस पाँच हज़ार रुपये को हटा के सात हज़ार पाँच सौ करें, प्लस उसके साथ साथ में महंगाई भत्ता चिकित्सा को भी जोड़ दें। और एक बात और मैं आपको बता दूं कि EPS 95 पेंशनर्स ने ये भी जो बताया था कि अगर बीएमएस ऐसा कर रही है कि जितने ईपीएफओ के ऑफिस हैं उन ऑफिसों के पास में धरना प्रदर्शन का काम कर रही है EPS 95 पेंशनर्स को उनका अधिकार दिलाने के लिए, ये बहुत खुशी की बात है। लेकिन जो अमाउंट उन्होंने पाँच हज़ार रुपये रखा उसे बढ़ा के सात हज़ार पाँच सौ रुपये करें, जिस पे एनएससी की टीम जो है तो काम कर रही है। तो ये भी एक बात है कि वहाँ से भी थोड़ा सा हो सकता है। और अगर कोश्यारी समिति की बात करें तो वहाँ से मात्र दो हज़ार रुपये और दूसरी संस्थाओं की अगर बात करें तो वहाँ से कम। तो इस प्रकार के आंकड़े सामने निकल के आ रहे हैं। लेकिन फाइनल आंकड़ा जो सामने निकल के आ रहा है कि माननीय ईपीएफओ की तरफ से अगर किसी भी प्रकार की राशि जो तो जारी की जा सकती है तो वो EPS 95 पेंशनर्स के लिए पाँच हज़ार रुपये तक की बढ़ी हुई pension की राशि दी जाएगी। और इसकी जानकारी इसी आने वाली सीबीटी की मीटिंग में ही, सीबीटी के बैठक में ही जारी कर दी जाएगी। फिलहाल दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताइएगा। और ये जानकारी आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाना है ताकि आपकी जो pension राशि है वो सब तक पहुंच जाए। EPS 95 pension की pension में वृद्धि को लेके हम लोग जो पहल एक किए हैं कि आप तक सही जानकारी पहुंचाने का, वो पहल हमारा सार्थक हो, हमारा समय सार्थक हो। बाकी अपना आशीर्वाद और प्यार देके हमें फटाफट से जो तो विदा दें। लेकिन विदा करने से पहले एक हमारा छोटा सा और रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। इंतजार ना करें, ये ना सोचें कि मैं आपके चैनल के सब्सक्राइब करने से मैं पैसा बहुत कमाने लगूंगा इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब न करें, ऐसा नहीं है। आपका छोटा भाई हूँ, बस आपके लिए लगातार लग, लगा रहता हूँ कि आप तक सही जानकारी पहुँचा पहुँचती रहे। बस इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल की घंटी को प्रेस कर लें। दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।